सो गाइस आज हम आज हम अपने hydra को टेस्ट करने वाले हैं, Rainbow hydra को। लेकिन गाइस मैंने इसको बिल्कुल सही से बैलेंस करवा दिया है। मैं इधर रख के इसको माइनस कर देता हूँ। देखो ये वापस से ऐसा ही है, इसके बस थोड़े से भी पैर नहीं हिल रहे, बस थोड़े से यहाँ वाला हिल रहा है, वो तो होता है, इतना तो चलता है मतलब। और गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा Rainbow के वो रखे हुए हैं ताकि जो भी नीचे हो वो मर जाए। सो गाइस उससे पहले मैं इसका बजट बहुत ज़्यादा हो चुका है मतलब, तो मैं एक काम करूँगा, मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ यहाँ से तो ये हुआ है। मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ से जो ये हैं इनको मैं उठा लेता हूँ ताकि थोड़ा सा बजट लो हो और इतनी भी मतलब ये ये प्लाज्मा नहीं लगना चाहिए ताकि ज़्यादा लैग हो जाता है फिर। और इधर ऊपर से भी एक एक माइनस कर देता हूँ। सो गाइस इतना ठीक है। अब गाइस हम दूसरे यूनिट के साथ इसकी फ़ाइट कराएँगे और सीधे खतरनाक वाले यूनिट्स के साथ इसकी फ़ाइट करवाएँगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रखूँगा अपना स्पाइनोसोरस। तो अच्छा ये दोनों टीम में हैं एक, हाँ अब ठीक है। सो गाइस मैं स्पाइनोसोरस रख दिया, लेकिन आपको तो पता है स्पाइनोसोरस टिक नहीं सकता क्योंकि ये है हमारा Rainbow hydra और Rainbow hydra के सामने ये नहीं टिक सकता। देख सकते हो आप कि ये उधर जाके गिर चुका है और हमारा Rainbow hydra जीत चुका है। और भाई ये उड़ भी रहा है, उड़ भी रहा है ये, ये देखो आग निकल रही है। इसके पास थोड़ी सी डैमेज हुई है इसको और हमने उसको हरा दिया। वो देख सकते हो उधर जाके गिरा है और इन्होंने भी काम किया, इन्होंने तो काम कर लिया लेकिन इनकी रेंज थोड़ी दूर थी इससे, पर गाइस हमने उसको हरा दिया। मैच फिनिश हो गया। अभी हम दूसरा यूनिट रखते हैं। सो गाइस अब मैं यहाँ पे रख रहा हूँ अपना गॉड ऑफ वॉर, तो इसको भी यहाँ पे रख दिया मैंने। अब देखते हैं कि ये मार पाता है या नहीं। सो गाइस मैच हो चुका है स्टार्ट और अभी आप देख सकते हो, और भाई गॉड ऑफ वॉर तो पहले ही आके आउट हो चुका है, ये तो टिक ही नहीं सकता भाई। हमारे Rainbow hydra के सामने कोई भी नहीं आ सकता। तो गाइस अब मैं दूसरा यूनिट रखता हूँ, तीसरा मतलब वो है गॉड ऑफ गॉड अर्थ। तो इसको भी मैंने यहाँ पे रख दिया है। अभी मैच को कर देते हैं स्टार्ट।
और गाइस अभी आप देख सकते हो लेज़र्स भी निकल रही है। ये देखो, आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। यहाँ पे बस स्टार्टिंग वाली लेज़र निकल रही है, ये वाली। ये तो एम जैसी लेने वाले होते हैं, वैसे ही वो तो कल्टी मार देते हैं। सो गाइस देख सकते हो, हम इस मैच में भी जीत चुके हैं। और गाइस वीडियो तो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, इसलिए मैं अभी एक काम करता हूँ। मैं ख़तरनाक ख़तरनाक वाले यूनिट रख रहा हूँ ताकि वीडियो छोटी रहे और आपको देखने में मज़ा भी आए। तो अभी मैं यहाँ पर रखता हूँ अपना ख़तरनाक वाला यूनिट, जो कि है हमारा ये वाला यूनिट। आपको तो याद ही होगा। ओ, ये नहीं, उससे पहले आता है हमारा ये वाला यूनिट। इसको मैंने अपग्रेड किया था, नहीं नहीं, हाँ अभी इसके साथ उसकी फाइट होने वाली है, देख सकते हो गाइस आप। भाई यार प्लाज्मा की रेंज ही नहीं पहुंच रही है, प्लाज्मा की रेंज नहीं पहुंच रही है उसको। प्लाज्मा जो हमने लगाई हुई है ऊपर, उसको रेंज एम लेने में थोड़ी दिक्कत हो रही है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दूर है। तो फिर मैं रिज्यूम ही करता हूँ। अभी हम फाइट को देखते हैं। पता था भाई हमारा यूनिट हार जाना था, क्योंकि भाई हम अगर हमें जो जिस भी मैप में हमें फ़ाइट करनी होगी ना, ये ध्यान रखना पड़ेगा कि वो छोटा मैप हो ताकि हमारी प्लाज्मा कैनल की रेंज उस तक पहुंच पाए पाए। तो अभी हम उस यूनिट को थोड़ा पास में रखते हैं, फिर देखते हैं कि ये जीत पाता है या नहीं। नहीं तो फिर हम देखते हैं कि मेरे को अपने यूनिट को और अपग्रेड करना पड़ेगा। अभी मैंने इसको बाकी यूनिट जैसा ही प्लेस कर देता हूँ, जैसे करता हूँ मैं, मैंने बाकी यूनिट्स को किया था। अब देखते हैं फाइट। अब देखो हमारी प्लाज्मा कैनल पहले जा रही है उससे, भाई रेंज में प्रॉब्लम आ गई थी। अब देखते हैं। अब भाई देखो हरा भी दिया भाई उसको। ये देखो हमें इतना बड़ा मैप भी नहीं रखना, ये मैप बहुत ज़्यादा लंबा है, हमें लंबा मैप नहीं रखना पड़ेगा। मेरे को एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा ये। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, subscribe, bye. अभी लास्ट यूनिट की फाइट करा देते हैं।
एंड अभी आप देख सकते हो, ये भी हार चुका है। देखते हैं इसकी हेल्थ की तरफ़। हाँ हार चुका है ये भी। सो गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो में तो बाय बाय और गाइस मैंने अपना एनिमेशन चैनल भी बनाया। वो ऐसे तो नहीं आएगा, शौर्य एनिमेशन है उसका नाम, लेकिन वो ऐसे नहीं आएगा। आपको सर्च करना पड़ेगा fake Iron Man versus Goku search करो। देखिए मैं उसमें साउंड नहीं डालता, क्योंकि मेरे को वो डालना नहीं आता भाई। अभी अभी स्टार्ट किया तो फिर वो तो होता है थोड़ा थोड़ा। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye. Thanks for watching, like subscribe, bye.